Hello friends, welcome to my channel attractive loops. तो फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो crochet cardigan tutorial होने जा रही है, जिसके लिए एक बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल सा कार्डिगन स्पेशली अपने लिए मैंने बनाया है। तो पहली बार मैंने अपने लिए कोई कार्डिगन बनाया है। इससे पहले जब भी मैंने अपने लिए कोई पीस बनाए हैं तो वो श्रग बनाए हैं या फिर लॉन्ग ड्रेसेस बनाए हैं, और वो सब कुछ भी मैं आपके साथ पहले शेयर कर चुकी हूँ। तो इस कार्डिगन को भी मैंने बहुत ही ज़्यादा अलग तरीके से बनाया है। कमर पे से मैंने इसको फिटिंग में रखा है और नीचे से मैंने इसको लूज़ रखा है, जैसे कि पहले भी वीडियोस में मैं, मैंने आपको बताया है कि स्ट्रेट कार्डिगन मुझे कम पसंद है और बिल्कुल रेडीमेड दिखने वाले पैटर्न के साथ मैंने इसको बनाया है। बहुत ही अच्छा और गर्म पैटर्न है ये, बिना जाली वाला पैटर्न है। और जो आपको इसमें जाली जैसी महसूस हो रही है, इसमें जो ऊन यूज़ की गई है वो इस जाली को भी कवर कर देती है। तो ये जाली जो है ये ना के बराबर है। तो करुणा गुप्ता जी ने मुझे कमेंट किया था कि वेलवेट वाली वूल से कार्डिगन बताइए, तो वो इस कार्डिगन को ईजिली बना सकती हैं। अगर आप चाहें तो पूरा कार्डिगन इसी पैटर्न के साथ कंटिन्यू कर सकती हैं और नीचे वाला जाली वाले बॉर्डर स्किप कर सकती हैं, या फिर आप जाली वाला बॉर्डर भी बना सकती हैं, वो भी अच्छा दिखेगा। और डबल एक्सेल साइज़ के लिए भी मैं आपको डिटेल दूंगी आगे वीडियो में। सारिका शर्मा जी ने बोला था कि डबल क्रोशिया से बनने वाली कोई चीज़ आप मेरे साथ शेयर करें, तो आप इस कार्डिगन को ट्राई कर सकती हैं, ईजिली आप इसको बना लेंगी। तो बिगिनर्स के लिए जो कार्डिगन मैंने बनाया है बहुत ही ज़्यादा ईजी है बनाने में, सिंपल है और ब्यूटीफुल है। मैं एक बार इसका पैटर्न आगे से आपको दिखाती हूँ पास से, ताकि आपको ये पैटर्न समझ में आ जाएगा कि कितना इजी पैटर्न है ये। तो जब मैं आपको ये बनाकर बताऊंगी तो आपको समझ में आ जाएगा आराम से कि मैं क्या कर रही हूँ, कहाँ पर हमें क्या करना है, ठीक है। तो ये देखिए पत्ती वाला पैटर्न इसमें डाला गया है और ये जो पत्ती डलती है ये पांच डबल क्रोशिया स्टिच की चौड़ाई के साथ मैंने बनाई है और एक डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर ये बनती है। ये देखिए एक डबल क्रोशिया है ये तीन रो में, उसके ऊपर फिर ये एक डबल क्रोशिया के ऊपर तीन डाले गए हैं, उसके ऊपर फिर बढ़ाकर पाँच किए गए हैं और फिर उसके बाद में तीन रो में पाँच ही कंटिन्यू कर, करने के बाद उसके बाद में अगले पैटर्न में इसको फिर से घटाकर तीन कर दिया गया है और उसके बाद में फिर से इसको घटाकर एक कर दिया गया है। तो इसी तरीके से ये पत्ती बनती है और सारी पत्तियाँ इसी तरीके से बनानी है। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा सिंपल पैटर्न है ये, एक के साथ एक पत्ती चलती रहती है, ठीक है। और यही पत्ती पूरे कार्डिगन में बनानी है। तो जैसा कि आप पास से इस पैटर्न को देख चुके हैं, आप पूरा कार्डिगन चाहें तो इस पैटर्न के साथ बना सकते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल पैटर्न है ये और मोटा है, गर्म है। ये देखिए बाजू इसकी अभी हमने नहीं बनाई है, बाजू जब मैं इसकी बनाऊंगी तो वो भी मैं सेम पैटर्न के साथ ही बनाऊंगी। ये देखिए इस तरीके से ये दिखाई देगा। और चौकोर गले का मैंने इसको बनाया है और ये इसका मुड्ढा आप देख सकते हैं जो सेपरेट किया गया है, इसमें भी ये वी स्टिच की तरह तरह से ये पत्तियाँ बनाई गई हैं और ये भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। मैं आपको बताऊंगी आगे किस तरीके से ये काम करना है। तो अगर आप भी इस तरह का कार्डिगन बनाना चाहती हैं विंटर्स में तो ज़रूर आप इसको ट्राई कीजिएगा। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। और ये जो कमर पे से इसकी शेप दी गई है ये भी मैं आपको बताऊंगी, बहुत ही ईजीली ये आ जाती है। तो एक बार इसका मेजरमेंट दिखा देती हूँ मैं आपको। देखिए चेस्ट पर से जो इसकी चौड़ाई मैंने रखी है ये थर्टी टू इंच है। तो पहनने के बाद में थोड़ा स्ट्रेच भी होता है, तो thirty four thirty six chest size तक आराम से ये आ जाएगा। और और उसके बाद में नीचे से इसके स्टिचेस को इंक्रीज़ किया गया है, तो नीचे से जो इसकी घेरे की चौड़ाई है वो ज़्यादा है, ये भी मैं आपको दिखाती हूँ अभी।
ये देखिए नीचे वाला बॉर्डर है, इसमें जब हम इसको, ये देखिए यहाँ से और यहाँ तक पूरा मैं आपको दिखाती हूँ इसकी चौड़ाई। सामने से तो क्योंकि ये ओपन ही रहेगा तो ये आप देख सकते हैं बाईस इंच तक ये आ रहा है और बिल्कुल मतलब ज़्यादा खुलेगा नहीं सामने की तरफ से ये, और बहुत ही ज़्यादा रेडीमेड लुक इसका लग रहा है। आप देख सकते हैं दूर से देखकर कोई नहीं आ, मतलब सोच सकता कि ये हाथ से बना हुआ कार्डिगन है। बिल्कुल रेडीमेड लुक में मैंने इसको बनाया है। तो ज़रूर आप इस कार्डिगन को ट्राई करें और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो अपनी फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें। और अगर पहली बार आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल पर विजिट करें और मेरी बाकी वीडियोस भी देखें। आपको मेरे चैनल पर बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल डिज़ाइनर और यूनिक कार्डिगन देखने के लिए मिलेंगे। और उसके अलावा scarf, stole, baby dresses, baby shoes सब कुछ आपको मेरे चैनल पर मिलेगा और आपको मेरा काम बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो ये देखिए ये ऊन है जो मैं इस कार्डिगन के लिए यूज़ करने वाली हूँ। थ्री प्लाई की वूल है ये, ओसवाल की वूल है और इसमें वूल में रेशा होता है, फेदर होते हैं हल्के हल्के, तो उसी की वजह से मैंने आपको बताया था कि जाली जो है इसमें हल्की हल्की पैटर्न में वो इस रेशे से कवर हो जाती है, तो वो जाली बिल्कुल ख़त्म ही हो जाती है। तो मैंने ये आठ बॉल ख़रीदे थे क्योंकि मैंने सोचा था कि मैं अपने लिए इसका कुछ बनाऊंगी। इस ऊन से पहले भी मैंने अपने चैनल पर एक कार्डिगन बनाया था, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल वो कार्डिगन बना था। तभी मैंने सोच लिया था कि मैं अपने लिए भी एक कार्डिगन बनाऊंगी। तो मैंने आठ बॉल ये परचेज़ किए थे। आठ में से पाँच बॉल मेरे इस कार्डिगन में यूज़ हो जाएंगे और तीन बॉल मेरे पास बचेंगे और उस तीन बॉल का भी मैं कुछ बनाऊंगी, मैंने सोचा हुआ है। ये आप देखिए ये मार्क है ओ डब्ल्यू एम का और इसके ऊपर शिप बनी हुई है। आप जब ये वूल ख़रीदें तो इस मार्क को चेक कर लीजिएगा, ये ओरिजिनल होती है और जिस पर ये मार्क नहीं होता है वो इसकी कॉपी होती है उनकी। तो तीन बॉल जो मेरे पास बचेंगे उसका मैं इस कार्डिगन के साथ ही कुछ बनाने वाली हूँ जो इस कार्डिगन के लुक को कंप्लीट करेगा और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत वो चीज़ इसके साथ दिखने वाली है। अभी मैं आपको नहीं बताऊँगी वो क्या है, तो थर्ड वीडियो में आप देख लेंगे मैंने इसके साथ में और क्या रेडी किया है। तो आप चाहें तो सिर्फ ये कार्डिगन भी बना सकती हैं, तो पाँच बॉल काफ़ी रहेंगे इसके लिए जिस साइज़ में मैंने कार्डिगन बनाया है, ठीक है। आप अगर ज़्यादा साइज़ में इसको बनाना चाहते हैं, बड़े साइज़ में, तो आप छः बॉल भी ले सकते हैं क्योंकि ऊन मोटी है, थ्री प्लाई भी है इसमें और रेशा भी है, तो इसका जो रेशा है वो भी ज़ाहिर सी बात है वेट में ही आ जाता है। तो थोड़ी सी वजनी रहती है ये, लेकिन बहुत ही ज़्यादा गर्म रहती है। तो आइए फिर इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक चेन बना लेनी है। चेन की काउंटिंग मैं आपको नहीं बता रही हूँ क्योंकि बिगिनर्स अगर इसको बनाएंगे तो एक दो चेन कहीं पर स्किप हो जाती हैं, कम ज़्यादा हो जाती हैं, तो फिर उसमें दिक्कत आ जाती है। तो सबसे पहले आप एक चेन बना लें लंबी सी, ठीक है। और उसके बाद में क्रोशिया से जो तीन चेन है उसको स्किप करके चौथी वाली चेन में क्रोशिया डालकर हम पहला डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो उनको आगे लाकर पहले दो लूप्स में से निकालेंगे और फिर दो लूप्स में से निकाल देंगे। यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में क्रोशिया डालेंगे, उनको आगे लाएंगे और पहले दो लूप्स में से निकालेंगे, फिर दो लूप्स में से निकालेंगे। तो इस तरीके से पांच डबल क्रोशिया स्टिच हमें यहाँ पर बनाने हैं जो कि हमारी बटन पट्टी का काम करेंगे।
डबल क्रोशिया स्टिच अगर आपको नहीं बनाने आते हैं तो मेरे चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगी। डबल क्रोशिया स्टिच बनाने का बिल्कुल परफेक्ट तरीका मैंने उसमें बताया हुआ है, आप वो वीडियो देखकर डबल क्रोशिया बनाना सीख सकते हैं। तो ये देखिए स्टार्टिंग वाली थ्री चेन्स जो हमने स्किप की थी वो भी एक डबल क्रोशिया की गिनती में आएंगी। तो ये तीन चेन को मिलाकर उसके आगे चार डबल क्रोशिया और हमने बनाए हैं, पांच डबल क्रोशिया हमारे कंप्लीट हो गए हैं। अब एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नीचे वाली एक चेन स्किप कर देंगे हम और नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, अब इसके बाद में फिर से एक चेन बनाएंगे और नीचे वाली एक चेन स्किप करेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में क्रोशिया डालकर एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे हम। अब नेक्स्ट वाली चेन में क्रोशिया डालेंगे और एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। तो यहाँ पर फिर से हमें एक एक चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए पांच डबल क्रोशिया कंप्लीट कर लेने हैं। फ्रेंड्स, I hope आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। ये देखिए पांच डबल क्रोशे बना लिए हैं मैंने यहाँ पर। अब ये देखिए पांच डबल क्रोशे स्टार्टिंग वाले बटन पट्टी के हैं, उसको छोड़ने के बाद में जो काम हमने किया है पहले वाले चेन स्पेस से लेकर, ये हमारा एक बार का पैटर्न है। ठीक है, एक चेन स्पेस, एक डबल क्रोशिया, एक चेन स्पेस और उसके आगे पांच डबल क्रोशिया, यही। तो एक बार का ये पैटर्न बनाने के बाद में अब हम अपना कोना बनाएंगे। तो इसके बाद इसके लिए एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और एक चेन स्किप करके नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। पहले ये जो एक एक डबल क्रोशिया हम बना रहे हैं चेन स्पेस के बीच में, यही वो एक डबल क्रोशिया स्टिच है जिसके ऊपर हमें आगे चलकर पत्ती बनानी है। ये देखिए डबल क्रोशिया के बाद में एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और एक चेन नीचे वाली स्किप करेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया हम बनाएंगे और यहाँ पर अब हम अपना कोना बनाएंगे। तो इसके लिए एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और सेम चेन में एक डबल क्रोशिया स्टिच और हम बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारा एक वी स्टिच बन जाएगा। ये देखिए इस तरीके से वी की तरह दिखाई देगा और ये दोनों डबल क्रोशिया के ऊपर आगे चलकर हम अपनी कोने वाली पत्तियां बनाएंगे, वी स्टिच जैसी जो पत्तियां मैंने आपको दिखाई थी बुढ़े में। ठीक है, अब इसके बाद में एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और एक चेन स्किप करके नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए तो ये जितने भी एक एक डबल क्रोशिया हमने यहाँ पर बनाए हैं, चार डबल क्रोशिया हैं, ये वी स्टिच वाले डबल क्रोशिया को मिलाकर चारों डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर हमें पत्ती डालनी है अपनी। फिर से एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नीचे वाली एक चेन स्किप करके नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। अब यार्न ओवर करेंगे, फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे नेक्स्ट वाली चेन में। तो यहाँ पर हमें पांच चेन के ऊपर पांच डबल क्रोशिया स्टिचेस बना लेने हैं। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था एक बारी का पैटर्न, ऐसे ही अब हमें यहाँ पर अपना पैटर्न डालना है और ये हमारा शोल्डर का साइड रहेगा, कंधी बनाएंगे हम यहाँ पर। तो पांच डबल क्रोशिया के बाद में एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नीचे वाली एक चेन स्किप करके नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे।
ये हो गया। अब इसके बाद में एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नीचे वाली एक चेन स्किप करेंगे और फिर से पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। तो इसी पैटर्न को रिपीट करना है हमें। ये देखिए कॉर्नर बनाया है हमने। कॉर्नर बनाने के बाद में पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हैं। ये मैं आपको यहाँ से दिखाती हूँ। ये मैंने आपको एक बार का पैटर्न दिखाया था, एक चेन स्पेस, उसके बाद में एक डबल क्रोशिया, एक चेन और पांच डबल क्रोशिया, ठीक है। उसके बाद में हमने कॉर्नर बनाया है यहाँ पर, जिसमें वी स्टिच के बाद में जो एक डबल क्रोशिया हमने बनाया है ये हमारे पैटर्न में शामिल होगा। और एक डबल क्रोशिया, एक चेन स्पेस, पांच डबल क्रोशिया बनाए हैं। उसके बाद में फिर से हमने एक चेन स्पेस के बाद में एक डबल क्रोशिया बनाया है, एक चेन स्पेस दिया है और यहाँ पर इसके आगे फिर से पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं हमें। तो तीन बार ये पैटर्न रिपीट करूँगी मैं और उसके बाद में हम अपना नेक्स्ट कॉर्नर बनाएंगे जो कि हमारी बैक साइड पर रहेगा। ये देखिए तीन बार का ये पैटर्न मैंने बना लिया है। ये देखिए यहाँ से स्टार्ट हो रहा है ये कोने के बाद में we stitch के बाद में जो डबल क्रोशिया हमने बनाया था ये हमारा we stitch है, ये डबल क्रोशिया है। इसके बाद एक चेन के बाद पांच डबल क्रोशिया है। इसके बाद में फिर से हमने पैटर्न बनाया है जिसमें हमने चेन स्पेस के बाद में एक डबल क्रोशिया और फिर से पांच डबल क्रोशिया बनाए हैं और एक बार और हमने एक डबल क्रोशिया और पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हैं। तो तीन बार हमने पांच पांच डबल क्रोशिया यहाँ पर बना लिए हैं। एक चेन बनाई हुई है। अब दूसरी साइड में जैसे हमने कॉर्नर बनाया था ऐसे ही हम यहाँ पर भी बनाएंगे। तो एक चेन नीचे वाली स्किप करके नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नीचे वाली एक चेन स्किप करके नेक्स्ट चेन पर हम अपना वी स्टिच बनाएंगे। तो कोने हमें सारे एक जैसे ही बनाने होंगे, कॉर्नर का आपको ध्यान रखना है। और हर एक कोने के बीच में हमें पा-, पाँच पाँच डबल क्रोशिया वाला पैटर्न तीन बार डालना है। ये देखिए वी स्टिच हमारा बन गया। अब एक चेन बनाएंगे और अपनी दूसरी साइड का पैटर्न बनाना स्टार्ट करेंगे। तो नीचे वाली एक चेन स्किप करके नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब इसके बाद में ये देखिए चार, ये देखिए वी स्टिच हो गया हमारा कॉर्नर का और इसके दोनों तरफ एक एक डबल क्रोशिया स्टिच बना हुआ है। और ये चारों डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर हम अपनी पत्ती बनाएंगे, जैसा कि मैंने आपको दूसरी साइड पर बताया था। अब एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नीचे वाली एक चेन स्किप करके नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसके आगे नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसके आगे हमें मतलब इस साइड में हमें फिर से अपना तीन बार का पैटर्न बनाना है, जैसे मैंने आपको कंधी के ऊपर बना हुआ दिखाया है ऐसे ही हम यहाँ पर बनाएंगे। और ये हमारी बैक साइड का नेक वाला हिस्सा रहेगा। उसके बाद में फिर हम अपना तीसरा कोना बनाएंगे और दूसरी वाली कंधी के ऊपर हम अपना पैटर्न डालेंगे तीन बार। उसके बाद में हम अपना चौथा कोना बनाएंगे और उसके बाद में फिर हम अपना सामने का हिस्सा कंप्लीट करेंगे, जिसमें कोना बनाने के बाद में हमें सिर्फ एक ही बार पैटर्न बनाना है, ठीक है। तो ये देखिए ये हमारी बैक की नेक पर इस टाइम मैं काम कर रही हूँ, ये जो मैंने कोना बनाया है। और ये वाली जो साइड है ये हमारी कंधे पर रहेगी और ये वाला कोना जो हमने पहला वाला बनाया था इसके पहले वाला जो काम है ये हमारे फ्रंट पर रहेगा। इस तरीके से हाफ गला है ये आगे का, हाफ हम बाद में आखिर में कंप्लीट करेंगे। तो तीन तीन बार पैटर्न हमें बनाना है तीनों तरफ, ठीक है। बैक के गले को कंप्लीट करेंगे, यहाँ पर कोना बनाएंगे और दूसरी वाली कंधे को कंप्लीट करके यहाँ पर कोना बनाएंगे और फिर उसके बाद में एक बार का पैटर्न हम अपने फ्रंट के गले पर डालकर फिर उसके बाद बटन पट्टी बनाएंगे, जिसमें बटन होल भी बनाना है हमें। तो ये मैं आपको दिखाती हूँ आगे। ये देखिए तीन बार का पैटर्न हमने इस कंधे पर डाला है <clears throat> जिसमें एक डबल क्रोशिया और पांच डबल क्रोशिया तीन बार बने हुए हैं। तीन बार ही हमने बैक की नेक पर डाला है और उसके बाद में कोना बनाकर फिर तीन बार का ही पैटर्न हमने दूसरी वाली कंधी पर बनाया है। और ये देखिए फ्रंट का जो कोना बनाया है हमने, उसके बाद में एक बार का पैटर्न हमने यहाँ पर बनाया हुआ है, जिसमें मैंने पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हुए हैं। अब जैसे हमने ये बटन पट्टी के पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाए थे, ऐसे ही हम दूसरी तरफ भी बनाएंगे और उसमें हमें एक बटन होल बनाना है। तो ये मैं आपको करके दिखाती हूँ अभी। ये देखिए यहाँ पर मैंने पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हुए हैं, ठीक है। पांच डबल क्रोशिया के बाद में एक डबल क्रोशिया बनाया हुआ है दोनों चेन स्पेस के बीच में और उसके आगे दो डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हैं। अब हम यहाँ पर एक चेन बनाएंगे, नीचे वाली एक चेन स्किप करेंगे और नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया और बना देंगे। तो ये जो हमने अभी चेन स्पेस बनाया है दो डबल क्रोशिया के बाद में, ये हमारे बटन होल का काम करेगा और ये जो पांच चेन है ये हमारी बटन पट्टी पर आएंगी, ठीक है, जिसमें से हम अपना बटन निकालेंगे, बटन होल जिसको कहते हैं, काज भी इसको कहते हैं। तो इसको हम कंटिन्यू रखेंगे नीचे तक और हर छः रो के बाद में मैंने ये बटन होल बनाया है बटन पट्टी पर, ठीक है। हर छः रो के बाद में एक रो पर, सातवें रो पर हमें ये बटन होल बनाना है पांच डबल क्रोशिया वाली पट्टी के बीच वाली चेन को स्पेस देकर, ठीक है। ये इतनी चेन आप देख सकते हैं ये मेरी बच गई है और इसको हम बाद में खोलकर कट कर देंगे या कट करके खोल देंगे। <laughs> अब हम यहाँ से अपना सेकंड रो स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए तीन चेन बनानी है हमें और इस पीस को टर्न करेंगे हम। अब यार्न ओवर करेंगे और ये जो तीन चेन है हमारी पहले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर आ जाती हैं और दूसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हम अपना दूसरा डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये तीन चेन हमारी एक डबल क्रोशिया की गिनती में आ जाएंगी। अभी देखिए बटन होल है, इसके ऊपर हमें एक डबल क्रोशिया बनाना है। चेन स्पेस के नीचे से क्रोशिया डालकर एक डबल क्रोशिया हम बना लेंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये जो दो डबल क्रोशिया है इसके ऊपर दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये हमारी बटन पट्टी है, इसको हम ऐसे ही कंटिन्यू रखेंगे। अब सिक्स रो तक ऐसे ही पाँच पाँच डबल क्रोशिया हमें हर एक रो में बनाने हैं। अब इसके आगे हम अपना पैटर्न है इसके ऊपर वर्क करेंगे। तो जितने भी हमने एक एक डबल क्रोशिया बनाए हुए हैं उसके ऊपर हम अपनी पत्ती डालना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से एक चेन बनाकर यार्न ओवर किया हुआ है मैंने और ये हमारा डबल क्रोशिया है जो दोनों चेन स्पेस के बीच में आता है। इसके बराबर में से हम पीछे से आगे की तरफ क्रोशिया लाएंगे और फिर से पीछे की तरफ ले जाएंगे दूसरी साइड पर और यहाँ पर हम एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। तो ये back post double crochet stitch कहलाता है क्योंकि ये हमने पीछे की तरफ से बनाया है।
अब क्योंकि ये स्टिच हमने डबल क्रोशिया के ऊपर से बनाया है तो ऊपर चेन हमारी ऐसे ही आपको दिखाई देगी। तो अब इस ए चेन में से एक डबल क्रोशिया स्टिच हम बनाएंगे यहाँ पर, ठीक है। जैसे कि नॉर्मल डबल क्रोशिया हम बनाते हैं ना चेन में से, ऐसे ही हमें यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बना लेना है। ये बन गया। तो हमने यहाँ पर एक ही चेन के ऊपर दो डबल क्रोशिया स्टिच बना दिए हैं, ठीक है। तो एक स्टिच हमारा यहाँ पर बढ़ गया है। अब हम एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये आगे वाले जो पांच डबल क्रोशिया हैं इसमें से पहला वाला स्टिच के ऊपर हम back post double crochet stitch बनाएंगे, जैसा मैंने आपको अभी बताया था। लेकिन हम इसको इन इनकम्प्लीट ही बनाएंगे, कंप्लीट नहीं करेंगे। ये देखिए ऊन को आगे लाकर सिर्फ दो लूप्स में से निकाला है हमने। अब नेक्स्ट वाली चेन में हम एक डबल क्रोशिया उठाएंगे, इसको भी इनकम्प्लीट बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से दो डबल क्रोशिया हमारे क्रोशिया में आ जाएंगे, दोनों को एक साथ हम कंप्लीट करेंगे तो यहाँ पर हमारा एक स्टिच कम हो जाएगा। अब नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और ये दो चेन बची हैं, दो डबल क्रोशिया स्टिच है, इसमें से पहले के ऊपर हम एक डबल क्रोशिया उठाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और दूसरी की तरफ से एक back post double crochet stitch उठाएंगे हम। ये देखिए इस तरीके से दो स्टिच क्रोशिया में है, दोनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे तो यहाँ पर फिर से एक स्टिच कम हो गया है। तो यहाँ पर हमारे पास पांच डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर हमने पहला वाला डिक्रीज बनाया है, बीच का एक डबल क्रोशिया है, उसके बाद में डिक्रीज बनाया है, तो तीन चेन हमारे यहाँ पर रह जाएंगी। और यहाँ पर हमारी पत्ती जो है ये ऊपर की तरफ को कम हो गई है और यहाँ पर हमने एक चेन के ऊपर दो डबल क्रोशिया बन-, बनाए हैं, तो यहाँ पर हमारा स्टिच बढ़ गया है। अब एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए नेक्स्ट वाला एक डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर हम back post double crochet stitch बनाएंगे। इसके ऊपर देखिए हम अपनी पत्ती डालना स्टार्ट कर रहे हैं, तो हमने एक स्टिच बना दिया है। अब यार्न ओवर करेंगे, एक डबल क्रोशिया स्टिच हम चेन में से बनाएंगे, जैसे कि हम नॉर्मली डबल क्रोशिया बनाते हैं। ये देखिए ये डबल क्रोशिया है हमारा और डबल क्रोशिया के ऊपर ये हमारी चेन है, जैसा कि नॉर्मल डबल क्रोशिया हम बनाते हैं। तो ये आपको चेन देखकर चेन में से बना लेना है। ये हो गया। अब यार्न ओवर करेंगे और एक स्टिच फिर से हम बैक पोस्ट बनाएंगे इसी डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर, इस तरीके से। तो ये एक चेन, एक डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर हमने यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया स्टिच बना दी है, जिसमें से पहला बैक पोस्ट है, दूसरा नॉर्मल है और तीसरा बैक पोस्ट है। ऐसे ही हमने यहाँ पर स्टार्टिंग में जो एक डबल क्रोशिया के ऊपर दो स्टिच बनाए हैं, उसमें भी एक, अ, बैक पोस्ट बनाया है और एक नॉर्मल बनाया है। अब हम यहाँ पर एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए ये हमारा वी स्टिच है और वी स्टिच का जो राइट वाला डबल क्रोशिया है इसके ऊपर पहले हम एक बैक पोस्ट स्टिच बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और एक स्टिच हम चेन में से बनाएंगे, डबल क्रोशिया की जो चेन है। अब एक स्टिच फिर से हम बैक पोस्ट बनाएंगे तो यहाँ पर भी हमारे एक डबल क्रोशिया के ऊपर तीन डबल क्रोशिया स्टिच हो जाएंगे। ये वही काम है जो मैंने आपको पैटर्न बना दिखाते हुए बताया था। एक डबल क्रोशिया के ऊपर हम अपनी पत्ती बनाना स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ पर हम अपनी पत्तियाँ ही बना रहे हैं। अब एक चेन बनाई है, यार्न ओवर किया है और वी स्टिच के लेफ्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हमें फिर से एक बैक पोस्ट, एक नॉर्मल डबल क्रोशिया और एक बैक पोस्ट स्टिच बना लेना है।
ये नॉर्मल डबल क्रोशिया हो गया, एक डबल क्रोशिया बैक पोस्ट बना देंगे हम। तो यहाँ पर भी एक डबल क्रोशिया के ऊपर तीन डबल क्रोशिया स्टिच हमने बना दिए हैं। ये देखिए इस तरीके से ही दिखाई देगा। अब एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये जो कंधी वाली साइड है हमारी, इसका ये पहला डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर हम अपनी पत्ती बनाएंगे और जो पांच पांच डबल क्रोशिया हैं उसके ऊपर हम अपने स्टिचेस को कम करेंगे, जैसे कि मैंने आपको अभी करके दिखाया था पांच डबल क्रोशिया के ऊपर। तो पहले ये वाले डबल क्रोशिया के ऊपर तीन डबल क्रोशिया स्टिच बना लेती हूँ मैं। पहला बैक पोस्ट, दूसरा ये नॉर्मल डबल क्रोशिया चेन में से, और तीसरा वाला फिर से बैक पोस्ट। ये हो गया। अभी कोना हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है यहाँ पर। अब इसके बाद में एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये पांच डबल क्रोशिया स्टिच हैं, इसमें से पहला हम बैक पोस्ट बनाएंगे इनकम्प्लीट, दूसरे के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इनकम्प्लीट और दोनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। अब यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया कंप्लीट बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया इनकम्प्लीट बनाएंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और आखिर वाला डबल क्रोशिया हम बैक पोस्ट बनाकर दोनों को एक साथ कंप्लीट कर देंगे। इस तरीके से ये हमारी पत्ती की शेप यहाँ पर बन जाएगी। पांच डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर यहाँ पर हमारी तीन चेन रह जाएंगी। अब यार्न ओवर एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक बैक पोस्ट स्टिच बनाएंगे, डबल क्रोशिया स्टिच, और एक नॉर्मल डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे और फिर से एक बैक पोस्ट बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारे एक डबल क्रोशिया के ऊपर तीन डबल क्रोशिया बन जाएंगे। सेम काम हमें कंटिन्यू रखना है। जितने भी हमारे पास एक एक डबल क्रोशिया स्टिच बने हुए हैं उसके ऊपर हमें तीन तीन बना लेने हैं और जितने भी हमारे पास पाँच पाँच डबल क्रोशिया स्टिच बने हुए हैं उसके ऊपर हमें स्टार्टिंग वाला और आखिर वाला डिक्रीज़ करके बनाना है। और जो कोने वाले वी स्टिच बने हुए हैं हमारे उसके ऊपर भी हम पत्तियां बनाएंगे। तो हर एक कोने पर हमारी चार पत्तियां बनेंगी, जिसमें से दो वी स्टिच के ऊपर बनेंगी और दो पत्ती हमें एक एक डबल क्रोशिया के ऊपर बनानी है। I hope मैं आपको अच्छे से समझा पाई हूँ। बहुत ही ईजी है ये, जब आप इसको बनाएंगे तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। ये देखिए सारा काम मैंने अपना कंप्लीट कर लिया है। अभी आखिर की जो बटन पट्टी वाला स्टिच है इससे पहले का एक डबल क्रोशिया रह गया है, इसके ऊपर हमें दो ही बनाने हैं जैसे हमने स्टार्टिंग में बनाए थे। एक बैक पोस्ट बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और दूसरा नॉर्मल बनाएंगे चेन में से लेकर। कैमरा में हो सकता है आपको ठीक से नहीं नज़र आ रही हो चेन, लेकिन असल में जब आप इसको लेकर काम करेंगे तो आपको ईजीली ये चेन नज़र आ जाएंगी, कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपको, क्योंकि मैं पहले भी इससे स्वेटर बना चुकी हूँ। अब यार्न ओवर करेंगे एक चेन बनाकर और ये जो बटन पट्टी वाले पांच डबल क्रोशिया स्टिच हैं इसके ऊपर हम पांच डबल क्रोशिया स्टिच कंप्लीट कर लेंगे और सेकंड राउंड हमारा कंप्लीट हो जाएगा।
और कोई भी सवाल आपके मन में आता है या कोई भी कन्फ्यूज़न आपके रह जाती है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, फ़ौरन मैं आपके कमेंट का रिप्लाई कर दूँगी, ठीक है। और अगर आप मुझे कमेंट करेंगे कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आती है तो उसको मैं सेकंड पार्ट में भी क्लियर करके आपको अच्छी तरीके से एक बार और समझा दूँगी, ठीक है। तो कमेंट ज़रूर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो यहाँ पर हमारे दो रो कंप्लीट हो जाते हैं, आखिर का डबल क्रोशिया पाँच हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अब तीसरा रो स्टार्ट करेंगे, इसके लिए फिर से तीन चेन बनाएंगे। और ये देखिए एक बार मैं दिखाती हूँ आपको, इस तरीके से ही दिखाई देगा, ठीक है। जैसे जैसे आप इसको बनाएंगे वैसे वैसे इसमें डिज़ाइन आपको नज़र आने लगेगा। स्टार्टिंग में थोड़ा कम ही समझ में आता है। ये देखिए स्टार्टिंग के पांच डबल क्रोशिया पहले कंप्लीट कर लेने हैं हमें। स्टार्टिंग में जो हमने तीन चेन बनाई है ये भी एक डबल क्रोशिया की गिनती में आएंगी। और यार्न ओवर करके नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर यार्न ओवर करके फिर नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और पाँचों डबल क्रोशिया कंप्लीट कर लेंगे हम। ये हो गया। अब इसके बाद में यार्न ओवर करेंगे, सॉरी एक चेन बनाएंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए यहाँ पर हमारे एक डबल क्रोशिया के ऊपर दो स्टिच बने हुए हैं, एक नॉर्मल है डबल क्रोशिया और एक बैक पोस्ट जो हमने फर्स्ट रो में बनाया था, ये इस बार हमारा फ्रंट पोस्ट रहेगा। तो पहले हम ये एक डबल क्रोशिया बना लेंगे चेन में से, ये हो गया। अब यार्न ओवर करेंगे और ये जो डबल क्रोशिया स्टिच है हमने पिछले रो में बैक पोस्ट बनाया था, पहले हम इसकी चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हो गया। अब यार्न ओवर करेंगे। अब ये जो स्टिच है इसके ऊपर हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, तो इस तरीके से इसको उठाएंगे हम क्रोशिया से, आगे की तरफ से ही क्रोशिया डालकर, और इसके ऊपर हम एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। तो ये एक front post double crochet stitch कहलाता है, ठीक है। अब देखिए सेकंड रो में जो हमने काम किया था वो हमारी रॉन्ग साइड थी, तो वहाँ पे हमने बैक पोस्ट बनाया था। और ये थर्ड रो और फर्स्ट रो हमारा राइट साइड है, तो यहाँ पर हमने front post double crochet stitch बनाना, बना, बनाया है। अब इसके बाद में एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और आगे वाले हमारे पास पांच डबल क्रोशिया स्टिच थे फर्स्ट रो में, जिसके ऊपर हमने सेकंड रो में दो स्टिच अपने कम किए थे। तो अब यहाँ पर हमारे पास तीन चेन है काम करने के लिए, ये मैं आपको दिखाती हूँ। ये तीन चेन है, स्टार्टिंग वाले दो डबल क्रोशिया हमने मिलाए थे और बाद वाले दो डबल क्रोशिया मिलाए थे। तो ये जो दो डबल क्रोशिया हमने मिलाए थे इन दोनों को हम क्रोशिया से उठा लेंगे एक साथ और इसके ऊपर हम एक front post double crochet stitch बनाएंगे। इनकम्प्लीट ही रखेंगे इसको, कंप्लीट नहीं करेंगे अभी। अभी बीच वाला एक डबल क्रोशिया है, इसकी चेन में चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। अब यार्न ओवर करेंगे और ये जो नेक्स्ट वाले हमारे दो डबल क्रोशिया स्टिच मिले हुए हैं इन दोनों को हम एक साथ उठाएंगे क्रोशिया से, इसके ऊपर एक front post double crochet stitch बनाएंगे। अभी तीन स्टिच हमारे क्रोशिया में है, ठीक है, और एक लूप है। इन चारों लूप्स में से हम क्रोशिया निकाल लेंगे उन लेकर। तो ये हमारी पत्ती अब आप देख सकते हैं ये शेप लेने लगी है। और ये स्टार्टिंग में हमने एक डबल क्रोशिया के ऊपर तीन डबल क्रोशिया कर दिए हैं और यहाँ पर ये तीनों हमने स्टिच एक जगह मिला दी हैं, तो ये एक ही चेन इसके ऊपर अब रहेगी। अब एक चेन बनाएंगे और यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए एक डबल क्रोशिया के ऊपर हमने यहाँ तीन बनाए थे, तो अब हमें यहाँ पर पांच करने हैं। तो ये कैसे करने हैं, पहले वाला हम फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट बना लेंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और अब जो स्टिच हमने बनाया है उसकी जो चेन है, चेन पीछे रह जाती है, ये आपको देखनी है। इस चेन में से हम एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारे एक ही चेन के ऊपर दो डबल क्रोशिया हो गए, एक फ्रंट पोस्ट और एक नॉर्मल। अब नेक्स्ट वाले के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब ये तीसरी वाली चेन है, इसके ऊपर हम पहले एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, यार्न ओवर करेंगे और अब एक हम इसके ऊपर front post double crochet stitch भी बनाएंगे, ठीक है। तो एक ही स्टिच के ऊपर हमने दो स्टिच बनाए हैं शुरू में और एक स्टिच के ऊपर दो स्टिच बनाए हैं हमने यहाँ पर आखिर में, और बीच में एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाया है। तो बीच में हमारे पास तीन डबल क्रोशिया आ जाएंगे नॉर्मल और दोनों तरफ फ्रंट पोस्ट है। अब एक चेन बनाकर यार्न ओवर करेंगे और अपनी नेक्स्ट वाली पत्ती के ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया के ऊपर पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे, जिसमें से हम अपना एक फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, दूसरा वाला चेन के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और तीसरे वाला डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये चौथा हम पहले फ्रंट पोस्ट की चेन में से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब एक स्टिच के ऊपर हम फ्रंट पोस्ट स्टिच और बना लेंगे। तो यहाँ पर भी हमारे तीन स्टिच के ऊपर पांच स्टिच हो गए हैं। ये देखिए इस तरीके से दिखाई देंगे ये, ठीक है। और चारों पत्ती हमें ऐसे ही कंप्लीट कर लेनी है। एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और अब अपनी दूसरी वाली पत्ती के ऊपर हमें काम करना है, ठीक है। I hope मैं आपको अच्छे से समझा पा रही हूँ। वैसे तो ये बहुत ही इजी है, जब आप इस पर काम करेंगे तो आप बहुत ही इजीली समझ जाएंगे, इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में पैटर्न भी बता दिया था ताकि आपको समझ में आ जाए कि हम कहाँ पर क्या कर रहे हैं। फर्स्ट रो में हमने, हमारे पास जहाँ एक डबल क्रोशिया था उसमें सेकंड रो में हमने बैक पोस्ट स्टिच बनाए थे और तीन डबल क्रोशिया कंप्लीट कर लिए थे। अब ये थर्ड रो में हमारे पास तीन डबल क्रोशिया स्टिच है, इसके ऊपर हम अपने पांच डबल क्रोशिया स्टिच कंप्लीट कर रहे हैं। ये एक पत्ती और है, इसको भी कंप्लीट करूँगी मैं। उसके बाद में ये देखिए ये तीन डबल क्रोशिया हैं पांच डबल क्रोशिया के ऊपर, इसके ऊपर हमें तीन डबल क्रोशिया एक साथ मिलाने हैं, जैसे मैंने अभी आपको मिलाकर दिखाए थे, ठीक है। ये आखिरी पत्ती भी कंप्लीट कर लेती हूँ मैं। तीन डबल क्रोशिया के ऊपर पांच डबल क्रोशिया कंप्लीट कर लेने हैं हमें और पांच डबल क्रोशिया के ऊपर जो तीन डबल क्रोशिया हमने बनाए थे दो दो एक जगह मिलाकर उसके ऊपर हमें तीनों डबल क्रोशिया इस रो में एक साथ मिला देने हैं। ये देखिए ये फर्स्ट रो में पांच थे, सेकंड रो में हमने दो दो डबल क्रोशिया एक जगह मिलाए थे। दोनों को हम एक साथ उठाएंगे और इसके ऊपर एक फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे इनकम्प्लीट, यार्न ओवर करेंगे, एक double crochet stitch incomplete next chain में उठाएंगे, अब यार्न ओवर करेंगे और एक डबल क्रोशिया फ्रंट पोस्ट करके दोनों डबल क्रोशिया जो हमने एक जगह मिलाए हुए हैं इसके ऊपर हम बना देंगे। और तीनों को एक साथ मिलाएंगे तो ये एक चेन इसके ऊपर रह जाएगी और ये पत्ती हमारी बन जाएगी यहाँ पर, ठीक है। इसी तरीके से इस पूरे रो को कंप्लीट करूँगी मैं। कोने के ऊपर हमारी चार पत्ती डलेंगी जैसे मैंने आपको डालकर दिखाई हैं अभी, और पाँच पाँच डबल क्रोशिया के ऊपर हमारी एक ही चेन रह जाएगी। तो ये सारा काम मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए पांच डबल क्रोशिया के ऊपर तीनों डबल क्रोशिया एक जगह मिला लिए हैं मैंने, ठीक है। एक चेन बनाकर यार्न ओवर किया हुआ है। और ये स्टार्टिंग में जो हमने एक एक डबल क्रोशिया के ऊपर दो डबल क्रोशिया बनाए थे, इसमें मुझसे एक छोटी सी मिस्टेक हो गई थी। मैंने जो आपको बताया था वो पहला हमने front post sorry back post बनाया था और दूसरा नॉर्मल बनाया था, जबकि हमें पहला नॉर्मल बनाना था। आपको पहला स्टिच नॉर्मल बनाना होगा और दूसरा बैक पोस्ट बनाना होगा, ठीक है। और इसमें जो हम बनाएंगे इस थर्ड रो में, इसमें हम पहला वाला स्टिच फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, उसके बाद में एक डबल क्रोशिया चेन में से बनाएंगे और उसके बाद में एक डबल क्रोशिया हम नॉर्मल बना लेंगे। इस तरीके से हमें इस रो में तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। इसके बाद में एक चेन बनाएंगे और यार्न ओवर करके आगे के पांच डबल क्रोशिया कंप्लीट कर लेंगे। फिर तीन चेन बनाकर इस पीस को टर्न करेंगे और स्टार्टिंग वाले पांच डबल क्रोशिया स्टिच कंप्लीट कर लेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पर किए हुए हैं, ठीक है। अब एक चेन बनी हुई है, अब यार्न ओवर करेंगे और ये हमारी पहली वाली पत्ती आ गई है और ये रॉन्ग साइड है, तो इसमें हम पहला स्टिच डबल क्रोशिया बना लेंगे अपना। अब यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट वाला स्टिच डबल क्रोशिया बनाएंगे चेन में से लेकर। अब यार्न ओवर करेंगे और ये नेक्स्ट डबल क्रोशिया है हमारा, ये बैक पोस्ट है। इस रो में थर्ड रो में हमने फ्रंट पोस्ट बनाया था, इस रो में हम बैक पोस्ट बनाएंगे। तो ये तीन डबल क्रोशिया के ऊपर तीन डबल क्रोशिया हमने बना दिए हैं। अब एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये इसके आगे देखिए तीन डबल क्रोशिया हमने एक जगह मिलाए थे थर्ड रो में, ये तीनों हम एक साथ ले लेंगे बैक पोस्ट करके और इसके ऊपर हम एक बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना देंगे। अब एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और इसके बाद में ये हमारी फर्स्ट पत्ती आ गई है कॉर्नर वाली, इसमें हम पहला स्टिच बैक पोस्ट बनाएंगे। अब दूसरा वाला नॉर्मल बनाएंगे, तीसरा वाला भी नॉर्मल बनाएंगे, चौथा वाला भी नॉर्मल बनाएंगे और पांच वाला हम पांचवा हम बैक पोस्ट बनाएंगे, ठीक है। तो ये एक पत्ती हमारी कंप्लीट हो गई है। अब ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, इतना पीस हमने रेडी कर लिया है और फर्स्ट रो में अपनी पहली पत्ती हमने यहाँ पर बना ली है, ठीक है। पांच डबल क्रोशिया के ऊपर पांच डबल क्रोशिया बना लिए हैं। ये पत्ती हमने एक डबल क्रोशिया के ऊपर से स्टार्ट की थी, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास कॉर्नर पर चार पत्ती हैं, तो चार पत्ती में से जब हमने पहली पत्ती बना ली है तो इसके बाद में हमें एक डबल क्रोशिया यहाँ पर डालना है ताकि दोनों पत्तियों के बीच में हम अपनी नेक्स्ट पत्ती को डालना स्टार्ट कर सकें, ठीक है। तो ये एक चेन स्पेस है, यहाँ पर यार्न ओवर करके एक डबल क्रोशिया बनाएंगे हम और इस डबल क्रोशिया के ऊपर आगे चलकर हमारी एक पत्ती डलेगी तीन रो के बाद में, ठीक है। तो इसका आपको ध्यान रखना है, ये एक स्टिच आपको यहाँ पर डालना है। अब एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और अपनी नेक्स्ट वाली पत्ती के ऊपर हम वर्क करेंगे, जिसमें से पहला स्टिच हम बैक पोस्ट बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और दूसरा वाला नॉर्मल डबल क्रोशिया बनाएंगे चेन में से।
यार्न ओवर करेंगे और तीसरा वाला डबल क्रोशिया नॉर्मल बनाएंगे, चौथा डबल क्रोशिया नॉर्मल बनाएंगे ये, और पांचवा डबल क्रोशिया हमें बैक पोस्ट बनाना है। तो ये पांच डबल क्रोशिया हमारी दूसरी पत्ती के भी कंप्लीट हो गए हैं। अब हमारे यहाँ पर कॉर्नर आ जाता है, यहाँ पर हमें अपना कॉर्नर बनाना है, ठीक है। तो हम एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये जो चेन स्पेस है हमारा, इसमें हम एक वी स्टिच बनाएंगे। एक डबल क्रोशिया, एक चेन और एक डबल क्रोशिया और हम यहाँ पर बनाएंगे तो हमारे यहाँ पर कॉर्नर का वी स्टिच बन जाएगा। ये देखिए इस तरीके से, जैसे हमने अपने फर्स्ट रो में बनाया था एक ही चेन के ऊपर एक डबल क्रोशिया, एक चेन और एक एक डबल क्रोशिया, ऐसे ही हमने यहाँ पर बनाया है। तो फर्स्ट रो में वी स्टिच का जो लेफ्ट वाला स्टिच था उसके ऊपर हमारी ये पत्ती यहाँ पर डल रही है, ठीक है। और इससे पहले जो हमारी पत्ती है उसके बीच में हमने एक डबल क्रोशिया स्टिच और डाला है यहाँ पर। जैसे हमने फर्स्ट रो में यहाँ पर ये वाला जो आप डबल क्रोशिया देख रहे हैं इसके ऊपर हमने ये वाली पत्ती चलाई है अपनी, ठीक है। और ये दो पत्तियाँ बीच में अलग करने के लिए हमने यहाँ पर बीच में एक डबल क्रोशिया डाल दिया है। इसके ऊपर हम अपनी आगे पत्ती चलाएंगे, ठीक है। तो हर एक डबल क्रोशिया के ऊपर हमें पत्ती अपनी बनानी है। तो ये फ्रंट साइड का काम हमारा हो गया है, यहाँ पर कॉर्नर का भी स्टिच बना दिया है हमने। अब अपनी कंधी का काम करेंगे हम, तो एक चेन बनाकर यार्न ओवर करेंगे और अपनी सेकंड वाली पत्ती के पांच डबल क्रोशिया स्टिच कंप्लीट करेंगे, जिसमें से फर्स्ट वाला हमें बैक पोस्ट बनाना है और सेकंड नॉर्मल डबल क्रोशिया बनाना है और थर्ड वाला नॉर्मल डबल क्रोशिया बनाना है और उसके बाद में फोर्थ भी नॉर्मल डबल क्रोशिया बनाना है और फिफ्थ हम बैक पोस्ट बनाएंगे, ठीक है। तो ये चार डबल क्रोशिया हो गए। अब बैक पोस्ट बनाना है एक पांचवा। अब इसके बाद में फिर से हम एक डबल क्रोशिया डालेंगे आगे वाली चेन स्पेस में, जैसे हमने दूसरी साइड की दो पत्तियों के बीच में डाला था। तो इसके लिए एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक डबल क्रोशिया हमारा डल गया, इसके ऊपर हम अपनी पत्ती कंटिन्यू करेंगे। ये साइड की दो पत्तियां हैं, इनके बीच में एक डबल क्रोशिया डाला है मैंने यहाँ पर, ठीक है। तीन दो रो और मैं इसको कंटिन्यू रखूँगी एक डबल क्रोशिया को। अब इसके आगे हम अपनी नेक्स्ट पत्ती को कंप्लीट करेंगे और अपनी कंधी वाली साइड को कंप्लीट करेंगे। तो इसमें भी हमें यही करना है, पांच डबल क्रोशिया के ऊपर पांच डबल क्रोशिया करने हैं और ये जो तीन डबल क्रोशिया एक जगह मिलाए हुए हैं इसके ऊपर एक बैक पोस्ट डबल क्रोशिया हम बनाएंगे और तीनों कोने इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। और इसके आगे के दो रो भी इसी तरीके से कंप्लीट करूँगी मैं, पांच डबल क्रोशिया के ऊपर पांच डबल क्रोशिया और एक डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया, ठीक है। वी स्टिच के ऊपर वी स्टिच और ये एक दो तीन चार रो हो गए हैं हमारे। छः रो कंप्लीट करने के बाद में फिर मैं आपको दिखाती हूँ ये कैसे दिखाई देगा, तो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा क्या काम हमने किया है, ठीक है। तो ये देखिए ये छः रो कंप्लीट कर लिए हैं मैंने और अब आप इसका डिज़ाइन क्लियरली देख सकते हैं।
ये छः रो कंप्लीट किए हैं मैंने यहाँ पर और ये हमारी गले की फ्रंट साइड है। ये देखिए, ये जो एक डबल क्रोशिया हमने बनाया था, इसके ऊपर सेकंड रो में दो बनाए थे, थर्ड रो में तीन बनाए थे और उसके ऊपर हमने तीन ही कंटिन्यू किए हैं। यहाँ पर हमने पांच डबल क्रोशिया वाला पैटर्न डाला था, उसके ऊपर हमने तीन कर दिए थे, उसके ऊपर तीन को हमने एक जगह मिला दिया था और ये तीन का एक जो हमने किया है इसको हमने तीन रो में कंटिन्यू किया है। ये हमारी नेक्स्ट वाली पत्ती है, एक डबल क्रोशिया के ऊपर डलनी स्टार्ट हुई थी, उसके ऊपर हमने तीन किए थे, फिर पाँच किए थे और ये पाँच ही हमने कंटिन्यू किए हैं। और ये हमारा एक डबल क्रोशिया स्टिच है जो हमने चौथे रो में डाला था दो पत्तियों के बीच में, इसको हमने ऐसे ही कंटिन्यू किया है। एक में आपको मैंने डालकर बताया था, उसके ऊपर दो रो मैंने और बना दिए हैं, ठीक है। आपको साइड का ध्यान रखना है, रॉन्ग साइड से बैक पोस्ट बनाना है और फ्रंट साइड से आपको front post double crochet stitch बनाना है। पत्ती के दोनों तरफ आपको ये कंटिन्यू करने हैं और बीच के डबल क्रोशिया स्टिचेस नॉर्मली रहते हैं। ये हमारा वी स्टिच है, इसके ऊपर हमने वी स्टिच डाला था फोर्थ रो में और इसको दो रो में हमने फ्रंट पोस्ट स्टिच बनाया है, ठीक है। <clears throat> वी स्टिच के जो दो डबल क्रोशिया बनते हैं उसको हमने दोनों को फ्रंट पोस्ट बनाया हुआ है और आप देख सकते हैं, आपको देखकर ही समझ में आ जाएगा, ये इस तरीके से दिखाई देगा। पूरा मैं आपको खोल खोल कर दिखा रही हूँ इसीलिए ताकि आपको ये क्लियरली विजिबल हो जाए। ये हमारा दूसरा कोना है और चार पत्तियाँ हैं, ये चार पत्ती में से दो के बीच में हमने एक डबल क्रोशिया डाला है और वी स्टिच के ऊपर दो डबल क्रोशिया हमने फ्रंट पोस्ट कंटिन्यू रखे हैं, ठीक है। अभी सेवेंथ रो स्टार्ट किया हुआ है मैंने, बटन पट्टी के पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हुए हैं। अब हमें क्या करना है, ये देखिए, ये जो हमने पत्ती घटाई थी सेम इसी तरीके से अब हमें अपनी पत्ती को घटाना है। ये वाली पत्ती हमने बढ़ाई थी, इसको हमें कम करना है, ठीक है। तो ये जो चौड़ी वाली पत्ती हमारी चल रही है इसको अब हम कम करेंगे और एक डबल क्रोशिया की जो लाइन हमारी चल रही है इसके ऊपर हम अपनी पत्ती डालना स्टार्ट करेंगे। एक के ऊपर तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, है ना, बहुत इजी पैटर्न। तो तो जैसा मैंने आपको पैटर्न दिखाया था सेम वही काम है ये। एक डबल क्रोशिया के ऊपर हम तीन करेंगे इस वाली लाइन के ऊपर, फिर तीन के ऊपर पाँच करेंगे, फिर आगे चलकर फिर हम उनको वापस से कम करेंगे। यही काम हमें करना है। ये पांच डबल क्रोशिया मैंने यहाँ पर कंप्लीट किए हुए हैं और ये हमारी हाफ पत्ती है जो स्टार्टिंग में डलती है, इसके ऊपर तीन डबल क्रोशिया चल रहे हैं। और ये वाली जो पत्ती है ये पूरे कार्डिगन में नीचे तक हाफ ही रहेगी, एक बार ये एक डबल क्रोशिया पर आ जाएगी और एक बार ये हाफ पत्ती पर रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया बनाकर एक चेन बनाई हुई है मैंने, यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए तीन डबल क्रोशिया है ये हमारे हाफ पत्ती के। पहले वाले के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे नॉर्मल चेन में से, दूसरी वाले के ऊपर हम एक डबल क्रोशिया उठाएंगे, इनकम्प्लीट, कंप्लीट नहीं करेंगे उसको, तो चेन में क्रोशिया डालेंगे, उनको आगे लाकर सिर्फ दो लूप्स में से क्रोशिया निकाल देंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और नेक्स्ट वाला हमारा फ्रंट पोस्ट है तो इसके ऊपर हम फ्रंट पोस्ट स्टिच उठाएंगे। अभी देखिए दो स्टिच क्रोशिया में है और एक लूप और है, तीनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे हम तो हमारे यहाँ पर एक स्टिच कम हो जाएगा। तीन डबल क्रोशिया के ऊपर दो चेन रहेंगी, ठीक है। अब एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया स्टिच है, इसके ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। जैसे हमने सेकंड रो में वर्क किया था सेम वही वर्क हमें यहाँ पर करना है। एक डबल क्रोशिया के ऊपर पहले हम एक फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और दूसरा चेन के ऊपर से बनाएंगे और तीसरा फिर से front post double crochet stitch बना देंगे।
तो यहाँ पर हमारी पत्ती की चौड़ाई जो है स्टार्ट हो जाएगी। अब यार्न ओवर करेंगे एक चेन बनाकर। अब ये देखिए ये आगे वाली पत्ती है हमारी, इसमें हम पहले स्टिच के ऊपर फ्रंट पोस्ट उठाएंगे इनकम्प्लीट। अब नेक्स्ट स्टिच के ऊपर एक डबल क्रोशिया उठाएंगे इनकम्प्लीट, दोनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे, यार्न ओवर करेंगे और एक डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट वाले के ऊपर एक डबल क्रोशिया उठाएंगे इनकम्प्लीट और फ्रंट पोस्ट के ऊपर एक फ्रंट पोस्ट उठाएंगे इनकम्प्लीट और दोनों को एक साथ कंप्लीट कर देंगे। तो सेम जैसे सेकंड रो में हमने वर्क किया था ऐसे ही वर्क हमने यहाँ पर किया है। पांच डबल क्रोशिया के ऊपर हमने दो डबल क्रोशिया स्टिच कम कर दिए हैं। अब एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए ये एक डबल क्रोशिया हमने डाला था फोर्थ रो में, ये हमने तीन रो में कंटिन्यू किया है। अब इसके ऊपर हम अपनी पत्ती को डालना स्टार्ट करेंगे। तो पहला फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे और दूसरा इसकी चेन में से बनाएंगे हम और तीसरा फिर से इसके ऊपर फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने ये अपनी पत्ती डालनी स्टार्ट कर दी है, जो कि हमने फोर्थ रो में दो पत्तियों के बीच में एक डबल क्रोशिया डाला था उसके ऊपर बनाई है, ठीक है। अभी इसके आगे फिर से हमारे पांच डबल क्रोशिया स्टिच हैं, तो एक चेन बनाकर यार्न ओवर करेंगे और पहला फ्रंट पोस्ट स्टिच उठाएंगे, दूसरा डबल क्रोशिया उठाएंगे, दोनों को एक साथ मिला देंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और बीच वाला एक डबल क्रोशिया बनाएंगे कंप्लीट। अब यार्न ओवर करेंगे, अब नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक इनकम्प्लीट उठाएंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और एक फ्रंट पोस्ट उठाएंगे फ्रंट पोस्ट के ऊपर और दोनों को एक साथ हम कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। अब ये हमारा कॉर्नर आ गया है जिसमें हमने वी स्टिच डाला था फोर्थ रो में और वी स्टिच के दोनों डबल क्रोशिया के ऊपर हमने फ्रंट पोस्ट बनाया है राइट साइड में और रॉन्ग साइड में बैक पोस्ट कंटिन्यू रखा है। अब यहाँ पर हम फ्रंट पोस्ट की तरफ वर्क कर रहे हैं, राइट साइड है ये हमारी, तो इसमें हम राइट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर अपनी पत्ती डालना स्टार्ट करेंगे। तो इसमें हम एक डबल क्रोशिया के ऊपर तीन डबल क्रोशिया स्टिच बना देंगे। वी स्टिच के फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया का राइट वाला डबल क्रोशिया है ये, इसके ऊपर हमने एक फ्रंट पोस्ट, एक नॉर्मल और एक फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बना दिया है, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पर वर्क किया है, दोनों पत्ती हमने डालनी स्टार्ट की हैं, ऐसे ही कॉर्नर पर हमें वी स्टिच के ऊपर दो पत्ती डालनी स्टार्ट करनी है और पांच डबल क्रोशिया को हम कम करते जाएंगे, तीन रखेंगे और एक डबल क्रोशिया के ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया इस रो में बनाते जाएंगे, ठीक है। इसी तरीके से एक के ऊपर तीन और पाँच के ऊपर भी तीन, एक के ऊपर तीन और पाँच के ऊपर भी तीन करते हुए तो इसी तरीके से ये रो कंप्लीट कर लेंगे हम। और उसके बाद में इसी पैटर्न को कंप्लीट करते हुए पत्तियों को कम करेंगे, फिर बढ़ाएंगे, फिर कम करेंगे, फिर बढ़ाएंगे, सारी पत्तियों को इसी तरीके से वर्क करते रहेंगे। और कॉर्नर का जो वी स्टिच है वो हमने पहला वी स्टिच फोर्थ रो पर डाला था और दूसरा वी स्टिच हमारा नाइन्थ रो पर डलेगा और तीसरा वी स्टिच हमारा फोर्टीन्थ रो पर डलेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से वर्क करते हुए पत्तियों को बढ़ाएंगे हम और पैटर्न का काम पैटर्न के अकॉर्डिंग करते हुए इसको अपने कार्डिगन की चौड़ाई होने तक इसको हम बनाएंगे और उसके बाद में फिर इसके मुड्ढों को जॉइंट करेंगे अलग से। तो ये मैं अभी आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए इतना काम मैंने अपना कंप्लीट कर लिया है और ये सोलह रो मैंने रेडी किए हैं इस टाइम, ठीक है। और मेरे कार्डिगन की चौड़ाई कंप्लीट हो चुकी है और ये पैटर्न के अकॉर्डिंग पत्तियों को बनाया है हमने सारी और इन पत्तियों को बढ़ाया है हमने। और उसके बाद में ये जो कॉर्नर हमने बनाया था, ये देखिए पहली बारी की दो पत्तियाँ डली थी वी स्टिच के ऊपर, ये दूसरी बारी की हैं और ये तीसरी बारी की पत्ती हमने यहाँ पर डालनी शुरू की हुई है। और ये हमारे फ्रंट का पार्ट है। अब ये देखिए पत्तियाँ मैं आपको दिखाती हूँ। ये कॉर्नर है हमारा, उसके बाद में एक पत्ती है, उसके बाद में हाफ पत्ती है और यहाँ पर हमारी कोने वाली पत्ती के बाद में दो पत्ती हैं और यहाँ पर हमारी कोने वाली पत्ती के बाद में दो पत्ती कंप्लीट है और एक हाफ है, ठीक है। पहले रो में एक पत्ती कंप्लीट है, दूसरी हाफ है और तीसरी बारी में हमारी दो पत्ती कंप्लीट है, तीसरी वाली हाफ है। और ये हमारी कंधी वाली साइड है जिसमें ये दोनों कोने वाली पत्तियाँ हैं वी स्टिच वाली, और उसके बाद में बीच में आप देख सकते हैं चार पत्तियाँ हैं हमारे पास में। पहली बारी में एक दो तीन चार और दूसरी वाली में ये पाँच हो जाएंगी, ये कोने वाली है वी स्टिच की। उसके बाद में एक दो तीन चार पाँच, उसके बाद में वी स्टिच की कोने वाली है और यहाँ पर ये वी स्टिच की कोने वाली दो पत्तियाँ हैं और उसके बीच में छः पत्तियाँ हैं हमारे पास, ठीक है। और सेम इसी तरीके से हमारे पास बैक साइड में भी है और सेम इसी तरीके से दूसरी वाली कंधी के ऊपर है। और जैसे मैंने आपको दूसरी साइड का फ्रंट दिखाया है ऐसे ही हमारा इस वाली साइड का फ्रंट भी है, ठीक है। तो इतना काम मैंने कर लिया है। अब इसके मुड्ढों को जॉइंट करेंगे हम, ठीक है। तो ये देखिए ऊपर हमारी एक पत्ती है, एक हाफ है, नीचे दो पत्ती कंप्लीट है, उसके बाद में नीचे की तरफ दो पत्ती कंप्लीट है और एक हाफ है। ये हमारे फ्रंट का हिस्सा हो गया है। और जैसे कि मैंने आपको दूसरी तरफ दिखाया था, ये दो पत्तियाँ भी स्टिच वाली हैं, उसके ऊपर दो हैं, उसके ऊपर दो हैं, तो चारों कोने हमारे इसी तरीके से बने हुए हैं। अब इसको फोल्ड करेंगे हम और इसमें सेफ्टी पिन लगाकर इसको सेपरेट कर लेंगे। मुड्ढा अलग करना है हमें और फ्रंट और बैक का पीस अलग करना है। तो ये कोने से कोना मिलाएंगे, जो वी स्टिच वाला चेन स्पेस है हमारा उससे मिलाकर हम इसको रखेंगे और तब इसमें हम सेफ्टी पिन लगाएंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो ये जो दो पत्तियों के बीच में वी स्टिच का चेन स्पेस है, उसमें ये वाला जो चेन स्पेस है इसमें हमें सेफ्टी पिन डालना है और नीचे वाले पीस में भी ये हमारे वी स्टिच चला आ रहा है, इसका जो बीच का चेन स्पेस है इसमें हम सेफ्टी पिन डालेंगे। और यहाँ पर आप चाहें तो ऊन भी बांध सकती हैं, अगर आपके पास स्टिच मार्कर हैं प्लास्टिक वाले तो वो भी डाल सकती हैं। मैं यहाँ पर सेफ्टी पिन यूज़ करूँगी, ठीक है। तो यहाँ इस तरीके से अब इसको फिर से फोल्ड करेंगे हम। ये हमारी कंधी वाली साइड है और इसका कॉर्नर लेंगे हम, ये वाला, ये बीच का चेन स्पेस है, इसमें हम ये सेफ्टी पिन लगा देंगे इसको फोल्ड करके। और अब हम इसको बंद कर देंगे। एक मुड्ढा हमारे सेपरेट हो गया है ये हो गया इस तरीके से। अब ये इसका बैक का हिस्सा है, इसका जो दूसरा, दूसरी साइड का कॉर्नर है इसको हम फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम अपना दूसरा वाला मुड्ढा अलग कर लेंगे। इसमें हम सेफ्टी पिन डालेंगे और ये हिस्सा लेकर आएंगे फ्रंट का। फ्रंट का जो हमारा कॉर्नर है इसमें इस सेफ्टी पिन को लगा देंगे हम। यहाँ पर भी हमारे पास तीन पत्तियाँ होनी चाहिए कंप्लीट और एक हाफ, ठीक है। इस तरीके से इसमें हम सेफ्टी पिन लगा देंगे तो ये हमारा दूसरा वाला मुड्ढा भी सेपरेट हो जाएगा। अब इसको हम सेफ्टी पिन को लॉक कर देंगे और इसकी लेंथ को अभी हम कंप्लीट करेंगे। सेकंड पार्ट में सब कुछ दिखाऊंगी मैं आपको। अब करुणा गुप्ता जी ने जो मेरे पास कमेंट किया था डबल एक्सेल साइज़ के लिए वेलवेट से कार्डिगन बनाना बताएं, तो उनके लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन देना चाहूँगी, वो आपको फॉलो करना है ताकि आपके साइज़ का कार्डिगन का जो साइज़ है वो इंक्रीज़ हो जाए। तो यहाँ पर जो मैंने पैटर्न डालना स्टार्ट किया है तो आपको तीन रो बनाने हैं आप सेम इसी तरीके से जैसे मैंने तीन रो बनाए हैं। फर्स्ट रो बनाना है, सेकंड रो बनाना है, उसके बाद में तीन रो आपको बना लेने हैं। तीन रो के बाद में मैंने चौथा, पांचवा और छठा रो सेम बनाया है। पांच ही स्टिचेस के साथ मैंने इसको कंटिन्यू रखा है, जबकि आपको यहाँ पर इसके साइज़ को और बढ़ाना है। पत्ती की लंबाई आपके कार्डिगन में इतनी ही रहेगी, सिर्फ आपको इसकी चौड़ाई को बढ़ा लेना है, ठीक है। तो इससे आपके कार्डिगन की जो चौड़ाई है वो बढ़ जाएगी, डबल एक्सेल साइज़ में ही हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, तीन रो में हमारे पास जब पाँच स्टिचेस हो जाएंगे तो आपको चौथे रो में भी स्टिच बढ़ाने हैं, पाँच के ऊपर आपको सात करने हैं, ठीक है। तीन रो में जब पाँच स्टिच हो जाएंगे तो फोर्थ रो में भी आपको पाँच के ऊपर सात स्टिच बढ़ाने हैं। दो स्टिच आप ऐसे इंक्रीज़ करेंगी जैसे हमने थर्ड रो में इंक्रीज़ किए हैं, तीन के ऊपर पाँच किए हैं, ऐसे ही आप फोर्थ रो में पाँच के ऊपर सात कर लेंगी। उसके बाद में फिफ्थ रो में आप सात ही कंटिन्यू रखेंगी। उसके बाद में सिक्स्थ रो में आपको सात के पाँच कर लेने हैं और सेवन्थ रो में फिर पाँच के तीन करने हैं और एट्थ रो में फिर तीन से एक आप इसको कर लेंगी और नाइन्थ रो में आप उसका फिर एक डबल क्रोशिया कर लेंगी। तो आपकी पत्ती जो है वो चौड़ी बनेगी और लंबाई इतनी ही रहेगी। तो पत्ती की चौड़ाई अगर आप बढ़ाएंगी तो आपके कार्डिगन का साइज़ भी इंक्रीज़ होगा और डबल एक्सेल साइज़ में ईजिली बन जाएगा। ये सारी पत्तियों को आपको सेम वर्क करना है नीचे तक, ठीक है। सारी पत्तियाँ आपको सात डबल क्रोशिया की चौड़ाई के साथ बनानी है। और वेलवेट जो मैंने आपको दिखाई थी वही आप यूज़ कर सकती हैं, डबल करके आप उसको यूज़ कर लीजिएगा और उसके साथ में दस या फिर बारह नंबर का क्रोशिया हुक भी आप ले सकती हैं, ठीक है। और जो ladies इस कार्डिगन को इससे छोटे साइज़ में बनाना चाहती हैं, मतलब अट्ठाईस से तीस या बत्तीस साइज़ में ही बनाना चाहती हैं, तो वो इस कार्डिगन को चौदह नंबर क्रोशिया हुक के साथ बनाएं तो आपका कार्डिगन और ज़्यादा गफ बनेगा और ज़्यादा गर्म रहेगा, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, I hope आपको पसंद आई होगी। और अगर ये पैटर्न आपको अच्छा लगा है और ये कार्डिगन आपको पसंद आ रहा है तो जाने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएं। और कोई भी सवाल आपके मन में आता है इस पैटर्न से रिलेटेड तो आप मुझसे कमेंट करके मुझसे पूछ सकती हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में इसकी लंबाई को कंप्लीट करेंगे हम और इसका नेक्स्ट नीचे वाला बॉर्डर बनाएंगे। बहुत ही ईजी बॉर्डर है ये भी, बिगिनर्स भी इसको ईजीली बना सकते हैं। तो ज़रूर वो वीडियो आप देखिएगा। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पर ज़रूर क्लिक कर लें। साथ में आने वाले घंटे के निशान पर ऑल नोटिफिकेशन क्लिक करेंगे तो उससे मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगी। तो इसके तीनों पार्ट्स आपको देखने हैं अगर ये कार्डिगन आपको कंप्लीट करना है तो, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें और मेरी चैनल पर विजिट करके मेरी बाकी वीडियोस भी देखें। आपको बहुत ही ज़्यादा यूनिक और डिज़ाइनर कार्डिगन मेरे चैनल पर देखने के लिए मिलेंगे। बहुत कुछ अब तक अपने चैनल पर मैं अपलोड कर चुकी हूँ और मेरे हाथ के बनाए हुए कार्डिगन्स काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Take care, bye.